देखिए, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि हमसे जो है हमेशा कमेंट करके पूछते रहते हैं कि मुझे जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है पीसी का या फिर जो भी हमारे पास लैपटॉप है, तो हम कैसे करें। और आप जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में हमें बता दीजिए कि हम किस तरह से उसको इस्तेमाल कर सकते हैं और किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। सो आज की इस वीडियो में आपको हम बेस्ट स्क्रीन रिकॉर्डिंग के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा है, क्योंकि मैं कई महीने से जो है इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ और मेरा अनुभव जो है कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छा रहा हुआ है। बहुत ही स्मूथ है, बहुत ही फास्ट है और कमाल की बात यह है कि ये जो है इंडिया का बना हुआ है, तो कहीं ना कहीं आपको अच्छा यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो कौन सा स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, किस तरह से डाउनलोड करना है, किस तरह से इस्तेमाल करना है, इससे जुड़ी सभी जानकारी हमने इस वीडियो में कवर किया हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देंगे, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, आपके पास जो भी पीसी है या फिर लैपटॉप है उसको सबसे पहले तो आपको ओपन करके उसमें कोई भी ब्राउज़र को आप ओपन कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और आपको यहाँ पे सर्च करना है fastpctool.com, ठीक है। तो आपके सामने जो है इनका जो ऑफिशियल website है आपको देखने को मिलेगा, जिस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आएंगे तो बहुत जो है अलग अलग प्रकार का जो है यहाँ पे सॉफ्टवेयर है जिसको आप चाहें तो यहाँ पे इंस्टॉल करके इस्तेमाल कर सकते हैं। बेसिकली हम जो है screen recorder के बारे में बात कर रहे हैं, तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि जो है फास्ट screen recorder इसका नाम है। एक्चुअल में फास्ट भी है और बहुत ही स्मूथली काम करता है, क्योंकि कई महीने से मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मुझे अच्छा अनुभव है। यहाँ पे देखिए इनका जो फीचर है वो आपको देखने को मिलेगा, आप चाहें तो यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। बाकी आपका जो विंडोज है ना 7 के ऊपर जितने भी वर्जन है उसमें ये काम करेगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। डाउनलोड now के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो सॉफ्टवेयर है इस तरह से डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे डाउनलोड हो जाने के बाद इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यस करेंगे, यस करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, आपका जो सॉफ्टवेयर है इस तरह से इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेते हैं और ओपन करते हैं तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से इंटरफेस आता है। सबसे पहले तो यहाँ पे लैंग्वेज बता सकते हैं कि आप जो है कौन सा लैंग्वेज में इसको देखना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे हिंदी भी आपको देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पे कुछ सेटिंग है जो आपको करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पे सबसे पहले तो जो भी आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेंगे उसको आप कहाँ सेव करना चाहते हैं, यहाँ पे अपना जो है फोल्डर को बता सकते हैं, उसी फोल्डर में जो है सेव होगा। बाकी यहाँ पे रिकॉर्डिंग के समय माउस का जो कर्सर है उसको रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे टिक रहने देंगे, नहीं तो इसको अनटिक कर सकते हैं। बाकी वीडियो स्टार्ट होने से पहले जो काउंटडाउन चलता है उसको आप रहने देना चाहते हैं तो यहाँ पे रहने देंगे, नहीं तो इसको भी अनटिक कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे जो है आपको शॉर्टकट का जो है फीचर मिलता है, जिसमें आपको screen recorder को स्टॉप करना है, स्टार्ट करना है, तो उसके लिए आप कौन सा शॉर्टकट इस्तेमाल करना चाहते हैं। हालांकि पहले से यहाँ पे दिया गया है, आप चाहें तो इसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे पाउज करना है, रिसम करना है, तो उसके लिए भी आप अपना जो शॉर्टकट है उसको सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आएंगे तो इसका जो है देख सकते हैं कि परसेट में देखेंगे तो यहाँ पे अल्ट्रा फास्ट है, सुपर फास्ट है, तो आप जो भी पे सेट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। हालांकि डिफ़ॉल्ट रहता है, ऐसे भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्वालिटी में आप किसी प्रकार की क्वालिटी को इन्हेंस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बाकी आप चाहें तो डिफ़ॉल्ट रख सकते हैं।
फ्रेम रेट यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है 120 तक फ्रेम रेट आपको देखने को मिलता है, जो कि मेरे हिसाब से हाईएस्ट है, ठीक है। तो आप देख लेंगे जो भी आपको रखना है वो अपने हिसाब से यहाँ पर रखेंगे और इसको यहाँ पे सेव करेंगे तो इस तरह से आपका जो है कुछ सेटिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, करना चाहते हैं तो, नहीं तो ऐसे भी छोड़ देंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो है अच्छा अच्छा फीचर दिया गया है। तो सबसे पहले तो फीचर्स आपको मिलता है कि आप जो है स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अभी मैं जिस तरह से स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके आपको वीडियो बनाकर दे रहा हूँ, तो उस तरह से आप चाहें तो आप भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, जिसमें मान लीजिए आपको किसी प्रकार का कोई वीडियोज बनाना है, किसी प्रकार की कोई क्लासेस का रिकॉर्डिंग करना है, या फिर किसी प्रकार का कोई भी आपका कुछ भी रिकॉर्डिंग करना है, पूरा पीसी को रिकॉर्डिंग करना है, लैपटॉप को रिकॉर्डिंग करना है, स्क्रीन को, तो कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग का जो ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे देखेंगे आप चाहें तो फुल स्क्रीन को कर सकते हैं, मतलब जितना भी आपका स्क्रीन है वो सभी को रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे कस्टम भी सेट कर सकते हैं कि आपको कोई पर्टिकुलर एरिया को रिकॉर्ड करना है, तो यहाँ पे इस तरह से आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ से पकड़ कर इधर उधर कर सकते हैं और जो भी एरिया को आपको रिकॉर्ड करना है उसको आप यहाँ से रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ कस्टम में जो है साइज़ भी आप यहाँ से अपना दे सकते हैं, जो भी साइज़ में आपको रिकॉर्ड करना है। यहाँ पे देखिए वेबकैम भी दिया गया है, जिसके माध्यम से आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते समय अपना जो वेबकैम है उसको भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पे आपका लाइव वीडियो रिकॉर्ड हो जाएगा। यहाँ पे 1 करना होगा, मेरे में नहीं है वेबकैम तो यहाँ पे मैं 1 नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन आप में होगा तो यहाँ पे 1 आप कर पाएंगे, ठीक है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते समय जो भी स्पीकर को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पे 1 रहने देंगे, नहीं तो इसको भी आप ऑफ कर सकते हैं, आपके ऊपर निर्भर करता है। बाकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते समय जो भी माइक्रोफोन का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पे आप उसको ऑन कर सकते हैं, क्योंकि जो भी आप चीज़ें बोलेंगे स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते समय वो यहाँ पे रिकॉर्ड होगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कि आप जो है इसको एक पर्टिकुलर समय के लिए सेट कर सकते हैं कि मुझे जो है इतना समय तक ही स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है, तो आप यहाँ पे इसको सेट कर सकते हैं, जो कि एक अच्छा फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आप चाहें तो ऑडियो को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी ऑडियो है उसको भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे फुल स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, टास्क बार के बिना आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, किसी पर्टिकुलर एरिया का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, या फिर जो भी एक्टिव विंडोज है उसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, यहाँ पे ले सकते हैं, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे हम रिकॉर्ड वीडियो पे आएंगे तो यहाँ पे सभी सेटिंग को आपको कर लेना है, जिस तरह से आपको करना है कर लीजिएगा। अब यहाँ पे रिकॉर्ड के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी सेटिंग किया हुआ है ना वो आपको एक बार रिकन्फर्म कर देता है, ठीक है, कि आपने जो है क्या क्या सेटिंग किया हुआ है। तो इसको एक बार देख लेंगे और देखने के बाद यहाँ पे स्टार्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। इस तरह से आपका जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है यहाँ पे शुरू हो जाएगा। अब इसके अंदर जो भी आप काम करेंगे ना वो काम आपका ऑटोमेटिकली यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेगा और बाद में आपको सेव करके दे देगा कि आपने जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग में क्या क्या करा हुआ है। तो जैसे कि हम लोग जो भी वीडियो बनाते हैं ना तो इसी तरह से रिकॉर्ड करते हैं और उसके अंदर जो भी चीज़ें हम अपने सिस्टम पे करते हैं ना वो यहाँ पे रिकॉर्ड हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि मुझे जो है इतना ही एरिया यहाँ पे रिकॉर्ड करना है और इसमें हम जो भी एक्टिविटी करेंगे, जैसे कि हम गूगल में कुछ सर्च करते हैं या फिर मान लीजिए हम कुछ यहाँ पे ओपन करते हैं, ठीक है, तो इस तरह से जो भी चीज़ें इसमें हम करेंगे ना वो चीज़ें यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो है रिकॉर्ड करेगा, ठीक है। और रिकॉर्ड करके जो है आपको बाद में वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवा देगा, जिसको आप अपने जो भी काम के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको जो है पॉज करने का बटन मिलता है। मान लीजिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते समय किसी प्रकार की आपको रोकना है, कुछ करना है करके फिर चालू करना है, तो पॉज भी कर सकते हैं और यहाँ से रिसम भी कर सकते हैं, ठीक है। और जब आपका वीडियो कंप्लीट हो जाता है तो आप यहाँ पे स्टॉप एंड सेव के बटन पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप चाहें तो इसको MP3 में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, जो भी आपने वीडियो को शूट किया हुआ है। जो भी वीडियो सेव हुआ है उसको आप यहीं से जो है फोल्डर में ओपन करके देख सकते हैं, यहाँ से प्ले भी कर सकते हैं। और कोई वीडियो जो आपको रिकॉर्ड करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है आपको कस्टम तो मिल ही जाता है, फुल स्क्रीन का भी करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अगर आपको भी इस्तेमाल करना है तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टॉल करके इस्तेमाल कर सकते हैं। ध्यान रखेंगे इसका जो है सब्सक्रिप्शन भी आपको लेना पड़ेगा, जो कि बहुत ही मिनिमम प्राइस में आपको मिलेगा, 399 का एक साल के लिए आप ले सकते हैं। स्मूथ है, बहुत ही अच्छा है।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के बारे में बता दिया। अगर आपको भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग का जो है इस्तेमाल करना है तो आप इसको नीचे दिए गए लिंक के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं और इसको जो इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा है। मेरे हिसाब से मैं कई महीनों से इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मुझे अच्छा लगा। आप में से काफ़ी सारे लोग पूछ भी रहे थे तो मैंने सोचा चलिए एक वीडियो बनाकर बता देते हैं। आप भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो ज़रूर डाउनलोड करें। 2024 का ही नहीं बल्कि हमेशा के लिए बेस्ट रहेगा, ठीक है, जो कि मैं कई महीनों से अनुभव कर रहा हूँ उसके बिहाफ पे आपको बता रहा हूँ। तो बस एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।